तो ये एक clamp meter कम मल्टीमीटर है। मैं इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें clamp meter के साथ साथ आपको मल्टीमीटर के सारे फंक्शन मिलते हैं। ऐसा कोई फंक्शन नहीं है जो मल्टीमीटर का इसमें नहीं हो, सारे फंक्शन। इसके फर्स्ट पार्ट में मैंने इसका रिव्यू दिया था और इसका जो सेकंड पार्ट यानी कि जो आज आप देख रहे हैं उसमें आपको सारे फंक्शन समझा दूंगा और बिल्कुल प्रैक्टिकली दिखाऊंगा कि किस तरीके से किस फंक्शन का इस्तेमाल किया जाता है। वीडियो को शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट करूंगा, आज तक तो नहीं की लेकिन आज ज़रूर करूंगा। वीडियो को लाइक कर देना। इस वीडियो को बनाने में मेरी बहुत मेहनत लगी है और डिटेल से मैंने समझाया है, ऐसे आपको किसी भी चैनल पर सीखने के लिए नहीं मिलेगा। तो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बट लाइक तो कर ही देना यार। चलो चलिए स्टार्ट करते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पर मेजरमेंट्स की। तो चलिए इसके हम हटा लेते हैं कैप्स, और इसमें भी कैप लगे हुए रहते हैं, डबल प्रोटेक्शन है ताकि काफ़ी लोगों को ना हाथ वर्क टच हो जाता है, इसलिए प्रोटेक्शन दिया गया है। अब बात करते हैं सबसे पहले एम्पियर की। हम फंक्शन वाइज चलेंगे तो एम्पियर की बात करेंगे तो एम्पियर यहाँ पर ये रहा हमारा एम्पियर का सेक्शन। उससे पहले आप, आपको बैकलाइट दिखाना चाहूँगा, तो ये बैकलाइट रहा और इसको देर से दबाएंगे तो इधर की लाइट जल जाएगी, टॉर्च, तो टॉर्च को भी ऑफ कर लेते हैं। और बैकलाइट और ऑटो पावर ऑफ है, कुछ देर में ऑटो पावर ऑफ हो जाता है, अगर आप भूल जाते हैं इसको ऑफ करना तो हो जाता है। अब डीसी में हम एम्पियर चेक करें तो ये जीरो दबा के देर से रखेंगे, इसको जीरो सेट करना है। ऐसा नहीं कि आपने एक दो में छोड़ दिया उसके बाद एम्पियर गलत बताएगा, तो जीरो में सेट करके आपने रखना है। और उसके बाद और दूसरा ये फंक्शन सेलेक्ट का है, फंक्शन कहाँ पे सिलेक्ट होंगे, अगर dc ac रखना है तो हमने इसको दबा के फंक्शन भी सिलेक्ट होएगा, तो एफ से फंक्शन, जेड से जीरो, सिंपल से आपको समझा दिया। और डीसी में बिल्कुल जीरो रख के करना है, अभी जैसे गड़बड़ आ गया तो दबाइए जीरो हो जाएगा, समझ गए। तो अब एम्पियर पे चलेंगे। सबसे पहले हम एसी एम्पियर की टेस्टिंग करेंगे, उसके बाद डीसी की टेस्टिंग करेंगे। चलिए एसी एम्पियर को चेक करने के लिए मुझे कुछ हाई वोल्ट की ऐसी कुछ चीज़ चलानी पड़ेगी जो ज़्यादा वाट की भी हो और जो ज़्यादा एम्पियर ले। एक हीट गन है मेरे पास, जिसे हॉट गन भी आप कह सकते हैं और कहते भी हैं काफ़ी लोग, तो इसकी टेस्टिंग हम करेंगे, यानी कि इससे एम्पियर हम टेस्ट करेंगे क्योंकि ये ज़्यादा एम्पियर लेता है। तो चलिए इसको मैंने कनेक्ट कर लिया है और एम्पियर चेक करने के जो तरीके हैं वो आपको पहले जानने पड़ेंगे, जो काफ़ी लोगों को नहीं पता तो मैं सिखा देता हूँ क्योंकि मैं सिखाने के लिए यहाँ पर आपको आया हूँ। जब भी आप एम्पियर टेस्ट करते हैं तो एक डबल वायर इस तरीके से जो डबल वायर के अंदर जा रही है आपकी लाइव और न्यूट्रल, उसमें एम्पियर टेस्ट नहीं होता इस तरीके से, है ना। तो इसके लिए हम सिंगल सिंगल वायर पे एम्पियर टेस्ट करेंगे। तो इसलिए मैंने यहाँ पर अलग से कनेक्टर लगाया हुआ है ताकि हम सिंगल सिंगल वायर पे इस तरीके से क्लैंप करके इसका एम्पियर टेस्ट करेंगे। तो डबल वायर में एम्पियर टेस्ट नहीं होता, अगर आ भी आ भी रही तो कुछ रीडिंग वो बिल्कुल गलत रहेगी, तो इसलिए जानना ज़रूरी है। तो चलिए इसको इसमें से काफ़ी हीट निकलेगी, तो मैं इस तरीके से रखता हूँ ताकि मुझे भी कोई नुकसान ना हो और आप भी यहाँ पर सही से यहाँ पर देख लें। तो चलिए वायर्स को मैं कुछ इस तरीके से रखता हूँ और हीट गन की चलिए हीट को मैं ऊपर की ओर को रखता हूँ। अब मैं यहाँ पर देखिए चालू करता हूँ हीट गन, और यहाँ पर दो मोड दिए गए हमारी हीट गन पे, यानी कि एक है हज़ार वाट का और एक है दो हज़ार वाट का, दो मोड यहाँ पर दिए गए हैं। तो अलग अलग वाटेज में कितना एम्पियर ले रहा है यहाँ पर क्लियरली पता चल जाएगा। अब इसको हम डी सी अभी है तो उसको हम रखेंगे ए सी पे, फंक्शन से लेकर ए सी पर रख लेते हैं। अभी जीरो जीरो बिल्कुल। अब यहाँ पर एम्पियर शुरू करते हैं। तो अभी देखिए यहाँ पर एक बार में क्लैम्प करा हमने, अब यहाँ पर देखिए कोई भी यहाँ पर नहीं आ रहा है, बट मैं आ, पहले इसके बटन को ऑन करता हूँ तो आप देखेंगे ये एम्पियर कितना ले रहा है। तो यहाँ पर ले रहा है 1.5 एम्पियर ये ले रहा है हज़ार वाट में। अब 2000 वाट का सिलेक्ट करते हैं, ये देखिए इसने यानी कि 3.9 यानी कि ये ले रहा है हमारा 4 एम्पियर करीब, 3.9 मतलब 4 एम्पियर से एक दो पॉइंट कम है। और यहाँ पर जब एम्पियर ज़्यादा लेने लगता है तो उसकी लाइट भी चेंज हो जाती है, यहाँ पर लाइट चेंज हो जाती है, रेड कलर की हो जाती है। देखिए हो गई रेड कलर की। तो इस तरीके से लाइट भी चेंज हो जाती है जब ज़्यादा एम्पियर लेता है। तो अगर मैं आपको दोनों वायर्स पे दिखाऊँ तो दोनों वायर्स पे नहीं बताएगा सही, ये देखिए बताएगा ही नहीं, सिर्फ सिंगल सिंगल वायर्स पे। ये देखिए एक सिंगल वायर पे वाइट पे लगाए, भले आप किसी और पे लगाएं, ये देखिए वाइट पे बता रहा है चार एम्पियर, इस पर भी वही चार एम्पियर करीब बताएगा, ये देखिए, ठीक है। तो इस तरीके से, और हाँ इसमें वाटेज कम करते हैं तो एम्पियर कम लेगा, 1.7 एम्पियर करीब ले रहा है। तो इस तरीके से हम एम्पियर एसी का टेस्ट कर सकते हैं। हम चलते हैं डीसी एम्पियर की ओर। डीसी एम्पियर को टेस्ट करने के लिए मैं एक बैटरी को यहाँ पर लेके आया हूँ और बैटरी में हम इस मोटर को कनेक्ट करेंगे, यानी कि डीसी मोटर है और इसको हम कनेक्ट करेंगे और इसको चालू करेंगे। अब हो सकता है मोटर के साउंड से मेरी आवाज़ आपको साफ ना सुनाई दे, तो पहले ही मैं आपको बता दे रहा हूँ। यहाँ पर इसको जब हम चालू करते हैं तो उसके बाद एक वायर में ही हम, हमने, चलिए शायद आवाज़ आपको आपको सुनाई देगी, वैसे ज़्यादा आवाज़ नहीं है मोटर की, तो मैं चालू करता हूँ। उससे पहले मैं इसको डीसी में सेलेक्ट कर लेता हूँ। अभी कम एम्पियर हम चेक करें तो हम इसको साठ पे ही रखेंगे, क्योंकि इस आ, मात्र आ, एक एम्पियर तक ही ले पाएगी ये मोटर। एक एग्जाम्पल के लिए बता रहा हूँ, मुझे नहीं पता कितना एम्पियर लेगी, वो तो चेक करने पर ही पता चलेगा। इसको जीरो पर सेलेक्ट करते हैं, देखिए जीरो पर रखते हैं तब जाके सही बताएगा। और डीसी पर रख लिया इसे सेलेक्ट करने के लिए, यहाँ पर dc ac मैंने बता दिया आपको, ठीक है। डीसी की, हाँ डीसी में रखना था मुझे, हाँ, और इसको दबा के देर से जीरो कर लेना है, बस जीरो हो गया सेलेक्ट। अब इसको हम चालू करते हैं, मोटर चालू हो गई है। इसको मैं कर लेता हूँ जीरो, इसको कर लेता हूँ जीरो। अब इसको चेक करता हूँ एम्पियर इसका, तो कितना एम्पियर ले रहा है आप देखिए, ज़्यादा ले रहा है zero point two three two four, उस कम ही ले रहा है, ज़्यादा एम्पियर नहीं ले रहा, ठीक है। मतलब आधा एम्पियर भी नहीं ले रहा, बहुत कम एम्पियर ले रहा है। तो इससे अगर कुछ हैवी चीज़ चलाएंगे तो वो ज़्यादा एम्पियर ले सकता है। अगला फंक्शन हमारा वोल्टेज का, ये वाला, तो इसमें ए सी डी सी दोनों वोल्ट चेक होंगे और सिलेक्ट आपका इससे होएगा, ठीक है। अभी इसको ए सी पर रखते हैं और इसी के वोल्ट चेक करते हैं। तो चलिए ऑन करता हूँ और इस सॉकेट और इस पर हमने इसको लगा लिया है, ठीक है। तो यहाँ पर हमारा ये लग जाएगा आपका इनपुट का, यानी कि रेड कलर का, और कॉमन वाला इस पर लग जाएगा। तो कॉमन वाले में हमेशा ब्लैक प्रोब ही लगता है, इतना आप ध्यान रखिएगा। तो इसको एसी में सेलेक्ट करके एसी में ही चेक करना है, यानी कि आपने डीसी में सेलेक्ट कर रखा और एसी चेक करें तो नुकसान हो सकता है, फ्यूज भी उड़ सकता है, इसलिए ध्यान से आपने देखना है। तो यहाँ पर भी वोल्टेज आ रहा है 216.3 वोल्ट, और जब आपका 80 वोल्ट से ऊपर रहेगा तो यहाँ पर आपको रेड कलर का स्क्रीन पर लाइट देखने को मिलेगा। तो ठीक है, 216 वोल्ट अभी आ रहा है। एंड चलिए अभी एसी में काम ही हो ही रहा है तो उसको हर्ट्ज चेक कर लेते हैं, फिर मैं आपको डीसी वोल्टेज का दिखा दूंगा, क्योंकि हर्ट्ज हमारा एसी पे ही होता है। तो एसी में हर्ट्ज देखने के लिए सिर्फ सिर्फ एक प्रोब को भी इसमें आप लगा सकते हैं, किसी किसी में एक प्रोब में आता है, बट चलिए दो ही प्रोब को हम लगा लेते हैं हर्ट्ज चेक करने के लिए। तो यहाँ पर देखिए पचास हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी आती है एसी पे, ठीक है। तो इसमें पचास हर्ट्ज यहाँ पर लिखा हुआ है, एच जेड पचास। तो अब हम दोबारा इस पर जाके डीसी की वोल्टेज को चेक करेंगे। तो इस फंक्शन को भी मैंने आपको समझा दिया है। अब डीसी की वोल्टेज को चेक करने के लिए एक बैटरी का ज़रूरत पड़ेगा। तो यहाँ पर जो एमवी लिखा हुआ आ रहा है वो ऑलरेडी एमवी पे सेट रहेगा, नहीं मिली वोल्ट पे सेट रहेगा। अगर आप किसी ज़्यादा वोल्ट पे लगा देंगे तो ऑलरेडी वो सिलेक्ट करके उस पर ले आएगा, उसे वोल्टेज पे ले आएगा। देखिए अभी आप ये देखिए ये वोल्टेज पे लेके आ गया है और इसमें बैटरी के अंदर है हमारा 2.93 वोल्ट, ठीक है। तो 2.93 एक 12 वोल्ट की बैटरी लगे हाथ में, चेक कर लेता हूँ, उस पर भी ये आपको पता चल जाएगा। तो एक 12 वोल्ट की बैटरी है जिसे मैं 12 वोल्ट का सोर्स के लिए हमेशा यूज करता हूँ। तो यहाँ पर देखिए ये पॉजिटिव है और ये नेगेटिव। सामने देखेंगे कितना वोल्ट अभी तेरह पॉइंट तीन जीरो यानी कि थर्टीन पॉइंट थ्री जीरो वोल्ट अभी इसमें है। फुल चार्ज है तो फुल चार्ज होने के बाद बैटरी ज़्यादा वोल्ट बताती है। तो ये डीसी में आपको बता दिया। अब बात करते हैं अगले फंक्शन की। अगला फंक्शन हमारा हर्ट्ज का तो बता दिया आपको, फ्रीक्वेंसी कुछ देर पहले एसी में ही बता दिया, पचास हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी आ रही है। अब चलते हैं अगले फंक्शन के ऊपर जिसमें सभी कंपोनेंट्स की हम टेस्टिंग कर सकते हैं। तो बाकी आप फंक्शन सेलेक्ट करने के लिए यहाँ पर देखिए ये है सिलेक्ट करने वाला। अभी ये आपके रजिस्टर मोड में सेट है और इसको सिलेक्ट करेंगे हम यहाँ पर, ये अब बजर की रेंज पे सेट हो गया। दबाते हैं ये नैनोफेरेड यानी कि कैपेसिटर के मोड में ये स्विच हो गया है। इससे आप कैपेसिटर का कैपेसिटेंस चेक कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए एक एसी कैपेसिटर की आपको, चलिए अभी इस मोड में गया है तो इसी मोड का ही आपको बता देते हैं। एसी कैपेसिटर की टेस्टिंग करके आपको बता देते हैं। तो ये रहा एसी कैपेसिटर और उसको डिस्चार्ज जरूर कर लेना है कैपेसिटर को जिसका आप कर रहे हो, वरना जो उसके अंदर चार्ज रहेगा वो दिक्कत कर सकता है मल्टीमीटर को। तो अभी यहाँ पर कितना आ, बता रहे म्यू एफ 4.160, यानी कि ये है चार म्यू एफ से ऊपर का ही कैपेसिटर है। हाँ चार म्यू एफ का ही है वैसे, लेकिन यहाँ पर ज़्यादा बता रहा है, कोई बात नहीं है तो वैसे चार म्यू एफ का ही, और रेंज लगभग आ रही है तो कुछ ही पॉइंट्स का डिफरेंस बता सकता है, लेकिन यहाँ पर सही इसने बताया है तो पॉइंट सोलह कुछ ज़्यादा नहीं होता है एसी कैपेसिटर्स के लिए। तो देखिए चार म्यू एफ का एक कैपेसिटर है, ये देखिए।
तो यहाँ पर आप जितने भी चाहें तो उतने म्यू एफ का कैपेसिटर टेस्ट कर सकते हैं। एक अलग से भी मैं आपको दिखा देता हूँ, कुछ ज़्यादा म्यू एफ का भी दिखा देता हूँ। ये देखिए कुछ सैंतालीस सौ म्यू एफ का भी है। अभी इसमें भी कंफर्म हो जाएगा कि या सैंतालीस सौ का भी कर सकता है ये टेस्ट या फिर नहीं, पता चल जाएगा। बिल्कुल यहाँ पर ये है नेगेटिव पे और ये हमारा पॉजिटिव पे। उंगली टच नहीं करनी है वरना दिक्कत हो जाएगी, ये गलत बता देगा। वेट करते हैं। बिल्कुल ये हमारा सैंतालीस सौ का, तो ये फोर पॉइंट थ्री एट यानी कि ये तैंतालीस सौ के आसपास बता रहा है। तो डीसी कैपेसिटर पे एक एक्यूरेट वैल्यू बहुत कम देखी गई है, ठीक है। टॉलरेंस का भी काफ़ी महत्व होता है, पाँच परसेंट ऊपर नीचे टॉलरेंस इसमें होती है तो उसमें भी होता ही है। अब यहाँ पर कैपेसिटर का भी हो गया। अब हम रजिस्टर पे चलेंगे। रजिस्टर के लिए आ, ये रहा डायोड का, इसमें डायोड का सिंबल है तो ये डायोड मोड है, तो इससे हम डायोड टेस्ट करेंगे। और यहाँ पर ये देखिए ये हमारा रजिस्टर का मोड है, मेगा ओम्स पे ऑलरेडी सेट रहेगा। बाकी जिस हिसाब से आप रजिस्टर इसमें चेक करेंगे उस हिसाब से किलो ओम्स रहेगा किलो ओम्स में, और ओम्स रहेगा ओम्स में वो दिखा देगा ऑटोमेटिकली। देखिए एक दो रजिस्टर है अपने पास, उसको हम टेस्ट करते हैं। एसएमडी में ही करूँगा फ़िलहाल। रीड कर रहा है, ये 1.5 ओम्स की है क्योंकि इसने यहाँ पर ओम्स ही दिखाया हुआ है। इसके जस्ट ऊपर एक और है, देखते हैं उस पर भी। ये है 1.4 ओम्स की, ये आर वाली तो नहीं, हाँ आर वाली है, तो आर वाली जो थी ओम्स में ही आती है। और ये देखते हैं, ये हमारी एक सेकेंड, ये हमारी है पॉइंट ज़ीरो के बाद पॉइंट है, ठीक है, इस बात का ध्यान रखना। ये 913 मेगा ओम्स बता रहे हैं कि 913 किलो ओम्स की है, ठीक है। पॉइंट के बाद अगर ये बताए तो किलो ओम्स में उसको गिनिएगा, तो 913 किलो ओम्स की है। इसको हटा दो, उस जो मेगा ओम्स पॉइंट नौ सौ तेरह बता रहे हैं ना मेगा ओम्स में, उसको किलो ओम्स में पढ़ रहे हैं, नौ सौ तेरह किलो ओम्स यानी कि हंड्रेड, यानी कि वन मेगा ओम के आसपास की हो सकती है। टॉलरेंस का भी काफ़ी इसमें रहता है, तो उसको बाकी इसको डिकोड करने के बाद ही पता चलेगा कि कितने ओम्स, किलो ओम्स के, मेगा ओम्स के। बाकी उसने दिखा दिया कितना है, क्योंकि रेजिस्टेंस में जितना एक्यूरेट उसका वैल्यू होता है उतना नहीं दिखाता है, कुछ ऊपर नीचे रहता ही है। अब ये कितने वैल्यू की है, इसकी वैल्यू क्या है, इसकी है दो सौ सतानवे किलो ओम्स, यानी कि 300 किलो ओम हम मान सकते हैं, तीन ही ओम्स का डिफरेंस है, सतानवे अठानवे नहीं, तीन सौ किलो ओम्स की। एंड एक और है 104 जिसके ऊपर लिखा हुआ है, देखते हैं, ये हमारी 53 किलो ओम्स की। तो टोटली मैंने आपको दिखा दिया यहाँ पर रेजिस्टेंस किस तरीके टेस्ट करी जाती है। चलिए डायोड का भी दिखा देता हूँ, क्योंकि पहले बजर का भी दिखा दो, बजर के लिए यही कंटिन्यूटी मोड यार वो नॉर्मली है, और इस पर हम कैपेसिटर भी आपको टेस्ट करवा दिए डायोड में। तो डायोड में टेस्ट करने के लिए सिंपल सा है, डायोड एक तरफ से वैल्यू देगा और एक तरफ से नहीं देगा। और सर्किट में लगे लगे आप चेक करेंगे तो कुछ यहाँ पर दोनों तरफ से भी वैल्यू आ सकती है, इसलिए सर्किट से निकाल के चेक करें, देखते हैं इसमें क्या हाल है। ठीक है, इस तरफ से वैल्यू नहीं दे रहा है, इस तरफ से वही 500-600 के आसपास देता है वैसे, ठीक है, 400 के आसपास बता रहा है कि एस एम डी डायोड है इसमें, इसका नंबर फाइंड करने के बाद ही पता चलेगा कितना वैल्यू देता है, लगभग इतना ही इसका आता है डायोड में। ठीक है, एक तरफ से सही वैल्यू दे रहा है और एक तरफ से डेड है बिल्कुल, तो डायोड हमारा सही है। अगर दोनों तरफ से वैल्यू दिखाता है तो तब जाके हमारे डायोड में डाउट हो सकता है कि डायोड हाँ ख़राब है। तो लगभग कंप्लीटली हमने चेक कर लिया। अगला वाला मोड हमारा टेम्परेचर का है, डिग्री सेल्सियस, डिग्री फारेनहाइट, ये प्रोब्स मिली हुई है। इसको रखना हमने कॉमन पे ब्लैक प्रोब को, रेड प्रोब को हमने रखना है यहाँ पर, और इसके टॉप में एक आपको ये मटेरियल मिल जाएगा, इस पर आपने लगाना है। वैसे हाथ का टेम्परेचर बता रहा फिलहाल ये, अभी हमने डिग्री सेल्सियस पे करना है तो उसको दबा के हम सेल्सियस, डिग्री सेल्सियस पे ले आएंगे। तो अब जैसे मैं इसको हीट करता हूँ या फिर कुछ भी इस पर एक्शन करूँगा तो वहाँ पर आपको टेम्परेचर बढ़ता या फिर घटता हुआ मिलेगा। फ़िलहाल मैं आपको हीट करके दिखाता हूँ तो इसका टेम्परेचर बढ़ रहा है। ठीक है, तो इसको ठंडा कर लेते हैं। तो सिर्फ आपको मैंने प्रैक्टिकल करके दिखाना था तो यहाँ पर दिखा दिया। तो इसको ठंडा कर लेते हो तो यहाँ पर इसका टेम्परेचर घटता जाएगा। तो इसमें कई सारे फंक्शन है, यानी कि मल्टीमीटर ही है समझ लीजिए आप ये। अगर आप कभी मल्टीमीटर ले जाना भूल जाते हैं, आपके पास clamp meter, तो इससे सारा काम कर सकते हैं। कौन सा मोड ऐसा है जो इसमें नहीं है? हाँ, एनसीबी। अब आए हैं तो एनसीबी की टेस्टिंग भी करें। तो एनसीबी के लिए यहाँ पर देखिए, एनसीबी के लिए नॉन कॉन्टैक्ट वोल्टेज, यानी कि जिसे हम फेज टेस्टिंग करना भी बोलते हैं। दो वायर आ रही है तो जिसमें हमारी फेज चल रही होगी उसमें ही ये बीप करेगा। चलिए थोड़ा सा मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए, एनसीबी के लिए हमें इसको देर तक दबाना है, ऑटो एनसीबी में सिलेक्ट हो जाएगा। देखिए थोड़ा डिस्टेंस हमने रखनी है। देखिए देखिए इस, इस वायर में बंद हो गया, इस वायर में चालू हो गया, इसमें बंद हो गया, इसमें चालू हो गया, कि इसमें फेज आ रहा है। डेफिनेटली इसमें फेज आ रहा होगा। इसको पहले मैं बंद कर लूँ यार, इसमें डेफिनेटली फेज आ रहा होगा इस वाले में। देखो भाई फेज ही आ रहा है इस पर, इस पर नहीं आ रहा, तो इसमें फेज आ रहा है, तो इसी में हमारा एनसीबी चल रहा है। ठीक है, तो इस तरीके से एनसीबी से टेस्टिंग फेज की करी जाती है, कहीं भी लाइन ब्रेक तो नहीं है। और इसी से आपको मैं दिवालियों में झालर रिपेयर करना सिखाऊंगा। अगर ये नहीं है तो कोई और टूल से दिखा दूंगा आपको, मेरे पास तो है, आपके पास नहीं होगा तो किसी और टूल से बताऊंगा, लेकिन बताऊंगा ज़रूर। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। रही सबसे लास्ट वाले फंक्शन की, जिसे मैं अभी इग्नोर नहीं करूंगा, इसको भी मैं इसी में ले आऊँगा। ये देखिए डीसी एसी सेट कर लीजिए अपने हिसाब से, और उसके बाद ये देखिए 2.9 वोल्ट, जैसे कि ये बैटरी इतना ही चार्ज है सिर्फ। 12 वोल्ट की बैटरी में भी दिखा देता हूँ, तो इससे आप वोल्टेज का मेजरमेंट कर सकते हैं। सामने देख लो, अभी ये कितना वोल्ट, 13 वोल्ट करीब चार्ज थी बैटरी, आ, वही तेरह पॉइंट थ्री जीरो बता रही है अभी भी, ये देखिए, ठीक है। तो यहाँ पर आपको मैंने दिखा दिया है। तो अब आपने इसके सारे फंक्शन समझ लिए होंगे और इस प्रोडक्ट को आप खरीदना चाहते हैं उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप वहां से जाके खरीद सकते हैं। अगर, अ, इनकी ऑफिशियल वेबसाइट से खरीदते हैं तो वहां पर आपको थोड़ा सा डिस्काउंट मिल जाएगा। बाकी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करना, ऐसी जानकारियाँ हम आपको हमेशा देते रहेंगे। Thank you so much watching this video.